नमस्ते गाइस, मेरा नाम है अभिमन्यु, स्वागत है आप सभी का speakurbanenglish में। दोस्तों, लाइफ में हमें बहुत बार इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज करना पड़ता है, जैसा कि अगर मैं कहूँ सच कहूँ तो तुम अच्छे इंसान हो, सच कहूँ तो वह पागल है, सच कहूँ तो वह अच्छा नहीं है। तो दोस्तों, सच कहूँ तो, सच कहूँ तो इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज़ हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में बहुत बार करते हैं। तो आज के वीडियो में यही सीखेंगे इन तरीकों के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग आप फॉर्म कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों रूल देखते हैं। रूल होता है दोस्तों आपका टू बी ऑनेस्ट। सबसे पहले आता है टू बी ऑनेस्ट और उसके बाद आपका सेंटेंस जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। एक चीज ध्यान रखिएगा, टू बी ऑनेस्ट के बाद कॉमा लगाना मत भूलिएगा, ठीक है दोस्तों। एग्जाम्पल से बेहतर समझिएगा। देखिए पहला है आपका सच कहूं तो हम नहीं जाना चाहते, सच कहूं तो हम नहीं जाना चाहते। To be honest we don't want to go, to be honest we don't want to go. सच कहूं तो वह अच्छा नहीं है, सच कहूं तो वह अच्छा नहीं है। To be honest he is not good, to be honest he is not good. सच कहूं तो तुम सुंदर हो, सच कहूं तो तुम सुंदर हो। To be honest you are beautiful, to be honest you are beautiful. सच कहूं तो वह यहां नहीं आएगा, सच कहूं तो वह यहां नहीं आएगा। To be honest he will not come here, to be honest he will not come here. सच कहूं तो वह पागल है, सच कहूं तो वह पागल है। To be honest he is mad, to be honest he is mad.